दो मई का वो उत्सुकता भरा दिन जब शुक्र मिथुन राशि में एक बजकर उनचास मिनट पर प्रवेश कर जाएँगे। ये बहुत ही चमत्कारी परिवर्तन हो रहा है। वैसे तो प्रतिवर्ष होता ही रहता है ग्रह गोचर का परिवर्तन, लेकिन शुक्र में एक खास बात है, शुक्र मंगल के साथ है। मंगल के साथ शुक्र की युति कुछ अच्छा लाभ देती हैं, कुछ गलत भी बातें होती हैं इस अवधि में। तो संपूर्ण जानकारी लेकर हुई हूँ उपस्थित। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में व्यूवर सब्सक्राइबर आपका बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको बता चुकी हूँ, शुक्र 2 मई 2023 को दोपहर को मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएँगे और शुक्र का ये गोचर छह राशियों के लिए विशेष विशेष चमत्कारिक रहेगा। अन्य राशियों के लिए भी विशेष फलदायी है, लेकिन मंगल और शुक्र की युति क्या फल देगी इसकी मीमांसा भी आज के वीडियो में करेंगे। लेकिन छह राशियाँ अद्भुत तरीके से धन के ढेर पे बैठेंगी, यानी उनके पास पैसे का ऐसा सैलाब आएगा कि ज़िंदगी चमक जाएगी, ज़िंदगी की तमाम गरीबी इस गोचर की वजह से ही मिट जाएगी। आपको ज़बरदस्त लाभ होने वाला है। तो किस राशि पे ये प्रभाव शुभ होगा और कौन सी राशि बैठेगी धन के ढेर पर, विशेष रूप से छह राशियों की बात करेंगे और फलादेश बारह राशियों का ही हम आपको बताएँगे इस वीडियो में। तो वीडियो में बने रहिए अंत तक। मैं हूं astrologer और वास्तु कंसल्टेंट डॉक्टर Uma Shree. मुझसे संपर्क आप डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। आपको लाभ ही लाभ होने वाला है हमसे परामर्श करके, क्योंकि हमें 25 साल का अच्छा खासा अनुभव है। ये अनुभव आपके काम आ सकता है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जानकारी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करें। दैत्य गुरु और देव गुरु अलग अलग हैं, यानी देवगुरु बृहस्पति को कहा जाता है और दैत्य गुरु शुक्राचार्य को कहा जाता है। ये दोनों ही अपने अपने तरीके से जातक को पैसा देते हैं और लाभ उठा लाभ उठाते हैं जातक इनके द्वारा। थंबनेल में आपको शुक्र की बात कही है तो शुक्र से संबंधित ही फलादेश इस वीडियो में आपको देने का प्रयास करेंगे। शुक्र अपने मित्र बुध की राशि में आ गए हैं, ये शुभ संकेत है। पहले वृषभ राशि में थे, स्वग्रही थे और 2 मई को यानी आज आ गए हैं अपने मित्र बुध की राशि में। ये परिवर्तन बहुत शुभ है। वैसे ज्योतिष शास्त्र के ग्रंथों में शुक्र मिथुन राशि पे होने पर गुप्त रोग होते हैं, चेहरे पर मुहासे होते हैं। यदि साथ में शुक्र भी है तो चर्म विकारों की या रक्त विकारों की प्रबल संभावना होती है। ये जन्मकालिक ग्रह की बात कर रहे हैं। शुक्र और बुध की युति हो या अन्य युति हो, विशेष रूप से शुक्र मिथुन राशि में हो तो गुप्त रोग होते हैं, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। मिथुन लग्न में मंगल अशुभ होता है, लग्न की बात कर रहे हैं, इसमें अगर प्रथम भाव में हो या चतुर्थ भाव में हो या षष्ठम भाव में हो, अष्टम भाव में हो, नवम भाव में हो या द्वादश भाव में हो, ये अशुभ फलदायी है, होता है। मंगल मिथुन राशि में हो तो फेफड़ों को प्रभावित करता है, कष्ट होता है, रक्त विकार, पेट बढ़ना, कफ का जमना, सांस का खर खर खन करना, ये विकार जातक को होते हैं। मंगल शुक्र की युति अत्यंत कामुक भी बनाती है इंसान को, काम भावना उसमें प्रबल होती है। वैसे शुक्र गोचर में प्राय सब भावों में शुभ होता है, लेकिन आपकी जन्म राशि से पैर प्रथम स्थान में शुक्र हो तो शत्रु के द्वारा आपको कोई नुकसान नहीं होता, शत्रु भी आपका मित्र बन जाता है अगर जन्म राशि से गोचर कर रहा है शुक्र। और आर्थिक लाभ द्वितीय स्थान में शुक्र हो तो पैसा ही पैसा आपके जीवन में आता है। तो चंद्र राशि से अगर आपके द्वितीय स्थान में शुक्र आया है, यानी मिथुन राशि पड़ रही है, तो आपको ज़बरदस्त पैसा प्राप्त होगा। तृतीय स्थान में चंद्र से शुक्र पैसे की ज़बरदस्त प्राप्ति कराता है और अत्यंत शुभ होता है। चौथे स्थान में भी पैसों की बरकत होती है, तरक्की होती है, पैसों की क्षेत्र में आप छा जाते हैं जमाने पर, इतना आपको आर्थिक लाभ होता है। पंचम स्थान में होने पर विद्या फलीभूत होती है, संतान के से सुख मिलता है और अत्यंत लाभ आपके जीवन में उपस्थित होते हैं। छठे स्थान में शुक्र अच्छा फल नहीं देता है, लेकिन भौतिक समृद्धि होती है कुछ मामलों में, लेकिन शत्रु आपको कष्ट पहुंचाता है। सप्तम में सम्मान मिलता है, लेकिन भय भी उपस्थित होता है। अष्टम में शुक्र सुख और आर्थिक समृद्धि देता है। नवम में भौतिक संपदा देता है, सुख देता है और अच्छे और महंगे वस्त्रों की आपको प्राप्ति होती है। आभूषण या ज्वेलरी भी आप प्राप्त करते हैं नवम में शुक्र का गोचर हो तो। दशम स्थान में शुक्र अच्छा नहीं होता है और सुख में कमी करता है। एकादश स्थान में भी प्रॉफिट होता है, बहुत ज़्यादा लाभ होता है। द्वादश स्थान में भी शुक्र ऐसा है प्लेनेट है जो आपको सुख समृद्धि देता है, भोग की प्राप्ति आपको होती है इस अवधि में। तो आप अपनी चंद्र राशि से गणना कर लीजिए। अगर आपके चंद्र राशि से दूसरे स्थान में कर्क राशि है तो आपको आर्थिक लाभ होगा। अगर आपकी कोई भी एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं आपको, आपकी जो चंद्र से तीसरे स्थान में अगर कन्या राशि है तो आपको पैसों का ज़बरदस्त लाभ होगा। अगर आपके मिथुन लग्न है तो चौथे स्थान में आपकी कन्या राशि होगी। ये भी आपके लिए शुभ संकेत दे रहा है और आपको आर्थिक लाभ और उन्नति मिलेगी। चंद्र राशि से यानी आपकी जो भी राशि है चंद्र राशि से आप पंचम स्थान देख लीजिए, वहाँ आपको सुख मिलेगा संतान से और विद्या की प्राप्ति होगी और हर क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा। शुक्र छठे स्थान में अशुभ होता है, जैसे कि हमने आपको बताया, ये आपको नुकसान पहुँचा सकता है। अपनी चंद्र राशि से गणना कर लीजिए। अगर आपका मेष लग्न है तो तुला राशि आपके सातवें स्थान में होगी, तो उससे आपको भय मिलेगा, डर मिलेगा, लेकिन सम्मान भी बहुत मिलता है। अष्टम स्थान में अगर शुक्र है और आपके जो भी राशि पड़ती है, फॉर एग्जाम्पल वृश्चिक राशि ही पड़ती है अष्टम स्थान में, तो आपको सुख और आर्थिक लाभ की प्राप्ति होगी। नवम स्थान में अच्छे वस्त्र, महंगे वस्त्र, अगर धनु राशि आपके नवम स्थान में पड़ रही है तो आपको ज़बरदस्त लाभ देगा। दशम स्थान में शुक्र शुभ नहीं होता, सुख में कमी करता है। एकादश स्थान में आर्थिक लाभ देता है और द्वादश स्थान में भोग की प्राप्ति आपको होती है। शुक्र का ये मिथुन राशि में गोचर मिथुन राशि के लिए बहुत शुभ है, कर्क राशि के लिए बहुत शुभ है, सिंह राशि के लिए भी शुभ है, कन्या राशि के लिए भी शुभ है, तुला राशि के लिए भी मध्यम फलप्रद है। धनु राशि के लिए अशुभ है, मकर राशि के लिए अत्यंत शुभ है, कुंभ राशि के लिए भी शुभ है, बहुत ज़्यादा भौतिक उन्नति होगी। मीन राशि के लिए भी अशुभ है, मेष राशि के लिए शुभ है, वृषभ राशि के लिए भी शुभ है। तो कुल मिला के वृषभ राशि के लिए शुभ है, मिथुन राशि के लिए शुभ है, कन्या राशि के लिए शुभ है, मकर राशि के लिए शुभ है, कुंभ राशि के लिए शुभ है और सिंह राशि के लिए शुभ है। इन सब राशियों को अपार धन संपदा मिलेगी और धन के ढेर पे बैठेंगे। शुक्र वैसे स्वराशि यानी वृषभ और तुला राशि के साथ ही साथ अपनी उच्च राशि मीन में बलि होता है, शुक्रवार को बलि होता है और चंद्र के साथ वक्री हो या राशि के मध्य में 10 से 20 अंश में हो तो बली होता है। शुक्र षष्ठम स्थान में अशुभ होता है, सप्तम में अशुभ होता है, लेकिन चतुर्थ और द्वादश भाव में विशेष बली होता है। ग्रंथों में शुक्र को छठे भाव में निर्बल बताया गया है। वैसे शुक्र मिथुन राशि में भी गोचर में कमज़ोर होता है, लेकिन बुध का मित्र होने से अत्यंत शुभ फल देता है। वैसे जन्म पत्री में नैसर्गिक रूप से विद्यमान ग्रह भी लाभ देते हैं। अगर हमने जिन भावों में शुक्र का शुभ फल बताया है, वह स्थिति आपकी कुंडली में है या शुक्र आपकी कुंडली में मीन राशि का है या स्वग्रही होकर यानी वृषभ तुला राशि का हो, होगा तो आप अत्यंत ऐश्वर्य को भोगेंगे, भाग्यवान होंगे, सुशील स्वभाव के होंगे, गीत संगीत में आपकी रुचि होगी, म्यूज़िक में आपकी रुचि होगी, आपको अत्यंत लाभ मिलेगा इस गोचर से। शुक्र ऐसा ग्रह है जो नीच का होने पे पर भी लाभ देता है, हालांकि स्वास्थ्य संबंधी नुकसान देता है, व्यक्ति को गुप्त रोग परेशान करते हैं नीच में शुक्र होने से, लेकिन आर्टिस्टिक भी बनाता है, चित्रकार बनाता है, क्राफ्ट में उसके इंटरेस्ट होता है और इस क्षेत्र में वो नाम भी कमाता है। अगर नीच भंग हो जाए तो अत्यंत शुभ फल देता है। मूल त्रिकोण राशि में होने पर जातक को हर क्षेत्र में पुरस्कार ही मिलते हैं। उसके पास प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा ज़्यादा होती है जिसका शुक्र अच्छा होता है। शुक्र एक नैसर्गिक शुभ ग्रह है और पत्रिका में अगर शुभ स्थिति में हो तो जीवन को संवार देता है। शुक्र जातक को दीर्घायु बनाता है, शुक्र शुक्र सुंदर बनाता है, ऐश्वर्यवान बनाता है, मधुर स्वभाव वाला बनाता है, भोग विलास में लीन रहने वाला बनाता है और हर काम में प्रवीण होता है। हर काम में उसको लाभ मिलता है और स्वच्छ और अच्छे वस्त्र धारण करने का शौकीन होता है और सुगंधित वस्तुओं का प्रयोग निरंतर करता रहता है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य।